यह इसका अर्मेचरी यह पूरा जल चुका है ठीक है इसके वहें से यह प्रोब्लम आ रहा था इसमें यह सर्कुलर साव कम नहीं कर रहा है हेलो दोस्तों आपको इलेक्टिकल लतिंद्रा में स्वागते तो दोस्तों मेरे पास एक मागिता कंपनी का अरे से बोस कंपनी का ठीक है यह सेर्कुलर साव आया है इसको हम गाहूं के भासा में उडन कटर भी बोलते हैं तो इसमें यहीं प्रॉब्लम है कि इसके अंदर का जो अर्मेचर होता है वो खराब हो चुका है कुछ इस तरीके से देख रहे हैं तो इसी तरीके का इसका अंदर जो अर्मेचर है वो जल चुका है इसके वैस से क्या हो रहा है कि बहुत ज्यादा इस पार का रहा है और जो कार्बन ब्रस डाल रहे हैं वो तूट जा रहा है ठीक है मतलब मैं अभी नहीं डाला मैं चेक किया तो पदा चला कि इसका अर्मेचर खराब है लेकिन यह जिसका बोस है यह सेर्कुलर 100 है तो वो अगर चेंज किये थे तो एक बार तो तूट गया तो इसके वैसे यह लाए है मेरे पास तो मैं चेक किया तो पदा चला कि इसका अर्मेचर खराब है तो मैं आगे आपको वीडियो में चेंज कर के दिखाउंगा गैस का जी आर्मेचर होता है कैसे करते है है Creek hey तो उसके लिए वीडियो में आगे बढ़ने के लिए बढ़ने से पहले आप से रिक्वेस्ट करूँगा कि अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक सस्क्राइब नहीं किये तो प्लीज सस्क्राइब करें शेयर करें उसके बाद से बेल आइकन पर किलिक करें ताकि मैं जो भी वीडियो इस अप्लोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलें तो दोस्तों ये बोस कंपनी का है इसका मोडन नम Jenkins 7 इसका ये मोडन नमनिल यह ओके तो उसमें आपार मेचर हम चेंज करनेंगे तो आर मेचर चेंज करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमको कि पहले ये दोनों को ओपेन करके बाहर निकालके यहां से कार्बन ब्रस निकालना पड़ेगा ठीक है तो देखिए मैं अब इसको ओपेन करता हूँ हम प्रंव करेंगे और दोनों को और प्रिमूब करेंगे टूट जाएगा तो इससे अच्छा रहेगा कि पहले आप remove कर लिजे इसको ठीक है तो इस तरीके से इसको हम remove करते हैं ठीक है तो ये निकल जाता है अराम से इस तरीके से ठीक है तो इसको remove करके उसके बाद आप क्या करेंगे कि हम इसका जो 4 screw है एक, दो, तीन और एक इडर है चार चार हो screw को open करेंगे open करेंगे तब जाके ये अपना ये बाहर आप आएगा तो मैं अब इसको open करता हूँ तो देखिए दोस्तों मैंने सारा screw को open कर दिया अब इसको निकाल लूँगा ये इजली तरीके साइसे निकल जाएगा इसको निकाल रहा हूँ ठीक है देखिए ये इसका armature ये पूरा जल चुका है ठीक है इसके वैसे ये problem आ रहा था इसमें ये circular सा काम नहीं कर रहा था जालू भी नहीं हो पा रहा था क्योंकि ये पूरा इसका जो supply देता है इसके अंदर armature का वो खराब हो चुका था ठीक है तो देखिए ये पुरा नया वाला ये देखिए आपको दिखा रहा है इसको ये देखिए इसका model number बोल ला था न model number लिखा होता है तो इसका armature का model numberuje बो races का ये GKS7 ठीक है तो ये देखिए ये नया ARMature है ठीक है तो देखिए ये नया ARMature है अब मैं क्या करूंगा दोस्तों कि ये जो देख रहे हैं arm यह जो पुराना वाला अर्मेचर है अपना ठीक है तो यह देखिए यहाँ पर पूरा जल चुका है ठीक है तो मैं अब क्या करूँगा कि इसके जगह पे अब यह नया वाला अर्मेचर लगाऊंगा मैं ठीक है तो देखिए इसको कैसे चेंज करेंगे हम चेंज करने में ज्य उगा बैठनत के बाद से इसके अंधर डाल दीनगे अम ठीक है अब उसके बाद हम क्या करेंगे कि इसका यह जो इक की कowal assembly है अब इसको हम लगाएंगे इसके अंदर फीक है यह लेखिए इस तरीके से आपस an देंगे ले बा में देल देर convention niew को भी इसके बाद कारेंगे तो मैं आभ इसको Tight कर रहा हूं तारो इस क्रूर को तो देखिये मैंने Tight कर दिया सारे इस क्रूर को ठीके उसके बाद से यह जो Carbon holder है ठीके तो यह लगाएंगे तो देखिये कैसे लगाता हूं मैं Carbon होल्डर को अभी easy तरीके से इसको लगा सकते हैं इसके बाद से आप दूथरा भी लगाएंगे इसके अंदर तो इस तरीके से करबन बुरस को लगाते हैं देखिए ये भी लग गया ठीक है उसके बाद से अब इसका जो पीछे का कवर है वो लगाएंगे तो लगा कि आपको चालू करके मैं दिखाऊंगा कि इसका जो प्रोब्लम था वो सॉल हुआ कि नहीं हुआ क्योंकि ये चल भी नहीं रहा था जब आया था उस टाइम पर क्यो अब मैं इसमें सफलाई देके आपको चालू करके दिखा रहा हूं कि इसका जो प्रोब्लम था वो सॉल हुआ कि नहीं हुआ तो देखिए मैंने इसमें पाउर सफलाई दे दिया अब आपको चालू करके दिखा रहा हूं तो मैं चालू कर रहा हूं अब तो यही प्रोब्लम था कि इसके अंदर का जो अर्मेचर था उसका यह जो कोयल था ठीक है तो यह देखिए पूरा खराब हो चुका था इसके वैसे इसमें प्रोब्लम आ रहा था ठीक है देख रहे हैं तो अभी के लिए इतना है फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में तो थै